नमस्कारम सद्गुरू मेरा सवाल मृत्यू के बारे में है तो जिनोंने साधना की है और जो मर चुके हैं जैसे की मेरे दादी दादा जिनोंने आप से दीख्षा ली थी क्या उन्हें मुक्ति मिल जाएगी? मैं पिछले तीन दिनों से इस किताब में डूबा रहा हूँ यह महां शिवरात्री के दिन प्रकाशित होने जा रही है यह किताब मृत्यू पर है यह अंदर की बात है यह सिरफ उनके लिए है जो मर जाएंगे यह मर लोगों के लिए नहीं है तो आप तो जानते ही है यह वो बाते हैं जो मैंने कही है लेकिन मैं पढ़ रहा हूँ और अब मैं वो तमाम बेवकूफी भरी चीज़ें देख रहा हूँ जो जीवन के गहरे आयामों के बारे में कही जाने वाली है क्योंकि लोग इसे संदर्ब से बाहर ले जाएंगे और इसे चारों और फैलाएंगे क्योंकि यहां ऐसे लोग भी हैं जो वाटसाप पर पिएच्डी कर रहे हैं पता है ना तो मैं बस इससे पैदा होने वाले अलग अलग नतीजों के बारे में सोच रहा था पर कोई बात नहीं मैं वही कहूंगा जो मैं कहना चाहता हूँ मैंने हमेशा कहा है अपने जीवन के शुरुवाती हिस्से में मैंने इसे बहुत सीधा सीधा कहा है लेकिन क्योंकि हमारे मन में ध्याने लिंग थे मैं थोड़ा सा व्यवहार कुशल बन गया मैंने वही बाते कहीं बस आवरण थोड़ा अच्छा रखा मैंने खुद भी अच्छे कपले पहनना शुरू कर दिया वरना मैं हर तरह से दो टूक था तो जादातर बातें उन दिनों से आई है जो कि बहुत खरी-खरीन थी, दो टूक थी एक बार फिर मैं उस तरफ जा रहा हूँ ये व्यवहार कुशलता, इस व्यवहार कुशलता का समय पूरा हो गया रहो सकता एक और साल, थोड़ी और व्यवहार कुशलता रहेगी उसके बाद हम बिलकुल बेबाक हो जाएंगे मुझे नहीं पता था, इसकी इतनी फैन फॉलॉइंग होगी क्योंकि सामाज एक वास्तविक्ता बदलती रहती है लेकिन किसी को तो ये बता नहीं है कि सच क्या है कोई फर्क नहीं पड़ता इस दुनिया में अधिकतर लोग जो अपने भीतर किसी गहरे आयाम तक पहुँचे आम तोर पर उन्हें उनके जीती जे समझा नहीं जा सका है हम इतने दुरभागेशाली नहीं है मुझे बताया जा रहा है कि अब तक एक अरब से जादा लोग हमारे वीडियो देख चुके हैं ये मेरे लक्ष का 16 प्रतिशत है और आप ताली बजा रहे हैं मेरी असभलताओं का जश्नमत मनाई है तो ये हर पीड़ी में था जब भी एक आद्म ग्यानी आये असली बुधिमानों ने कभी अपना मूँ नहीं खोला मेरे जैसे आती उत्साही लोगों ने अपना मूँ खोला और अक्सर मारे गए या उन में से कुछ इतने समझदार थे कि उन्होंने अलग अलग तरीकों से इसे एक जामा पहनाया और इसे एक सामाजिक प्रक्रिया का हिस्सा बनाने की कोशिश की लेकिन कुछ समय बाद उन्होंने जो कुछ भी कहा उसका हजारों अलग-अलग तरीकों से गलत अर्थ निकाला गया और लोगों ने अपनी सुविधा की अनुसारे से तोड़ा और मरोड़ा लेकिन आज हमारे पास यह सुविधा है कि हम जो कुछ भी कहते हैं वो रिकॉर्ड किया जाता है लोग आसानी से गलत मतलब नहीं निकाल सकते क्योंकि हम रीपले करते हैं ऐसा नहीं है कि हम पहले जिजगते थे लेकिन कुछ बातें कहने से कभी कभी बच्चते थे सिवाए करीबी सरकल के लेकिन मुझे लगता है कि अब जब एक अरब लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं अब ये दुनिया ही करीबी सरकल है मेरे दिल और दिमाग में वो पहले से ही करीब थे लेकिन अब उनके दिल और दिमाग में भी मैं उनके करीब हूँ इसलिए हम सिर्फ यहां बैठे लोगों से सीधी खरी-खरी बात नहीं कर सकते उनका क्या करें, उन्हें टॉलिट जाने पड़ता है तो ऐसा रुख क्यों? मुझे लगता है कि इससे पहले कभी भी दुनिया सीधे वार के लिए तैयार नहीं थी ऐसा वैसा करने की कोई जरूरत नहीं है ये हर तरह की चीजों को लेकर जो ओवर एक्सपोजर है बहुत ही कम अमर से ही हर कोई हर तरह की चीजों के संपर्क में आ रहा है इसने लोगों को एक तरह से बहुत जादा एक तरह से हार्ड कॉर बना दिया है तो उनसे हलकी पुलकी बातें करने का कोई मतलब नहीं है इसलिए डेथ बुक एक बहुत ही कठोर वक्तव्य है जानबूच कर हमने इसे भाषा को निखारे बिना वक्तव्यों को निखारे बिना रहने विया है बिल्कुल वैसे का वैसा ही जैसे एक गये हैं क्योंकि यह किसी ऐसे इंसान से कहे गये थे जो उस वक्त एक सच्चा सवाल पूछ रहा था एक सच्चा साधक था वैसे का वैसा जैसे उसे बताय गया था अब हम दुनिया से इस तरह से बातें कर रहे हैं और इससे बहुत हंगमा खड़ा होने वाला है तो अगर आपको लगे कि सद्गुरू ने वो सब भी आवरनक हो दिया है और आप जाना चाहें तो आप जा सकते हैं मेरा मतलब जंगल में क्योंकि ये समय इंसानियत के जीवनकाल में ये समय बहुत महत्वून है लोगों तक पहुँच बनाने के मामले में और संपर्क बनाने के मामले में इंसानियत कभी इस तर की पहुँच और संपर्क नहीं बना पाई है तो ये सुपर ओवर है हमें हर गिन पर छका लगाना होगा वो शायद प्यार की तलाश में होंगे सिक्ष्वालिटी की तलाश में या बस Amazon पर कुछ खरीदना चाहते होंगे या वो मृत्यों और आत्मग्यान की तलाश में होंगे जिस तरह के आबादी हम लोग बन गए हैं और जिस तरह के सशक्ती करण तक पहुँच गए हैं अगर अब हम अंदर की ओर नहीं मुड़े तो हम वो सबसे बड़ी आपदा बनने वाले हैं जो मानावता ने कभी देखी होगी सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है इंसान और इंसान के साथ जो सिर्फ और सिर्फ एक लौती प्रॉब्लम है वो है वो अचेतन है और आदतों से विवश है चाहे आप टेकनोलोजी को देख लें या आप राजनीती को देखें आप धर्म को देखें या आप उद्योग और बिजनस को देखें मैं इस धर्द की सारी में इन ताकतों की बात कर रहा हूँ ये सारी विवश्टा में और अचेतन्ता में काम कर रही है इसलिए ये बहुत जरूरी है कि सीखों को भी हिला देने वाला होना पड़ेगा नहीं तो उनको नजर अंदास करना बखोबी आता है ये सिर्फ असर डालने के लिए नहीं है सच तो वैसे भी ऐसा ही है सच चौंकाने वाला होता है कुछ लोगों के पास सच को निगलने और ठीक बने रहने लाइक पाचन तंत्र होता है अगर आप उन्हें सच्चाई देंगे तो वो बिदक जाएंगे आपकी अपनी सच्चाई मैं कह रहा हूँ अगर आप उन्हें उनके बारे में सच्चाई बताएं तो वो भढ़क जाएंगे क्योंकि उनको हमेशा सिर्फ नाम के सभिता की प्रक्रिया धार्मिक प्रक्रिया और अन्हें चीजों के द्वारा अच्चा होना सिखाया जाता है अगर आप एक पून अंसान के रूप में खिल जाएं तो आपको अच्चा होने की जरूरत नहीं है यह अपने आप में अच्चा है बस इसलिए आपको अपने आपको तयार रखना चाहिए क्योंकि बहुत सारी प्रक्रियाएं हो रही है हमने कई जगा आग लगाई है जो धीरे-धीरे रोशन होगी और साथ ही दुर्भाग्य से हमें सिर्फ इंसानों से ही नहीं पर्यावरण से भी ने बटना है पर्यावरण को भी समालना है काशे काम हमारा न होता लेकिन वो एक बहुत विक्राल समस्या है इतना कि लोग मुझे पेड लगाने वाला कह रहे हैं जो कि मुझे पसंद नहीं है अब इस एक खरब पेड अभियान के साथ मैं अरे मैं एक नियुक्त किया हुआ पेड लगाने वाला बन जाओंगा तो खुद को उस से बाहर निकालने के लिए भी मुझे आध्यात्मिक पहलों को थोड़ा और सक्ती से बनाना पड़ेगा नहीं तो लोग सोचेंगे मैं पेड लगाने वाला आदमी हूँ पेड लगाना कोई बुरा काम नहीं है लेकिन मेरा काम लोगों को फूलों की तरह खिलाना है ना कि पेड लगाना तो आम तोर पर खाद का स्वाद बुरा मेरा मतलब उसकी गंद बुरी होती है मैं कहने वाला था स्वाद खराब होता है वो भी हो सकता है एक बड़ा ही उत्साही सेल्समैन था उसने टैनेसी के नैश्विल में एक नया एरिया उभरते हुए देखा तो उसने जाकर एक दर्वाजा खटखटाया एक महिलाई और दर्वाजा खोला वो सीधा अंदर गुज गया और एक थेला निकाला और खूब सारी घोले की लीद निकाली और उसको पूरा नए कालीन पर बिखेर दिया और बोला देखे मेरे पास एक नया बिलकुल लाजवाब वैक्यूम क्लीनर है बिना कोई निशान छोड़े ना कोई दाग ना थोड़ी सी भी बदबू छोड़े ये सब कुछ साफ कर देता है और आपके कालीन को एक बढ़िया महग देता है बस यूँ ही केवल पांच मिनट में ये कर दूँगा अगर मैं ऐसा ना कर सका तो मैं इस घोले की लीद का एक एक टुकला खा जाऊँगा तब महिला ने कहा रुको मैं थोड़ा सा टोमैटो कैचप लेके आती हूँ क्योंकि ये घर नया है अभी हमारे हाँ बिजली नहीं आई है तो आप जानते हैं ना जब आप गोबर खाने के लिए मजबूर हैं टोमैटो कैचप मदद करता है तो इस टोमैटो कैचप की वज़े से दुनिया में बहुत सारा गोबर खाया जा रहा है थोड़े से कैचप के कारण आपको ये पता नहीं लग रहा कि क्या गोबर है और क्या असली नाष्टा है तो हम टोमैटो कैचप खाटा देंगे मैं बस इतना ही कह रहा हूँ गोबर गोबर ही होता है तो आप आपकी दादी की बात कर रहे थे हम उनके लिए कुछ कर सकते हैं अगर वो इच्छुक हैं, अगर वो दीख्षित हैं, तब तो पक्का लेकिन इसके कई आयाम है इस तरह की छोटी सी मुलाकात मैं मैं इसे खोलना नहीं चाहता और साथ ही, मैं डेथ बुक की बिकरी पर असर क्यों डालूँ? क्योंकि अब तक मैंने कभी इस बात की परवा नहीं की कि कितनी किताबे बिकरे ही हैं ये कहां तक पहुँच रही हैं, लेकिन अब मैं प्रकाशकों से पिछले दो-तीन दिनों से मिल रहा हूँ और जैसा कि मैं आपको पता है न, अलग-अलग विशाएं हैं और अलग-अलग सवाल हैं जिने मैं हैंडल करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन उनकी नजर हमेशा इस बात पर है कि महाशिवरातरी में कितने किताबें बिकेंगी तो मैं उन्हें निराश नहीं करना चाहता क्योंकि कितनी किताबें बिकती हैं इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन उन्हें इससे बहुत फर्क पड़ेगा इसलिए आपको पहली कौपी खरीदनी चाहिए ये किताब की बात नहीं है बात ये है कि इस तरह के पहलूं के लिए हमें अलग तरीके से बैठना चाहिए ऐसे नहीं मैं अभी शाम के समय एक मिलंसार मूड में हूँ हमें उस सवाल का जवाब देने के लिए एक अलग तरह का होना होगा किसे बाचल बात अर्ए पर देल्ड़ का उचलग परधा शलेड़ एक शेफ़ेा का शीतों के अड़ है